हेलो ट्रेडर्स, तो कैसे हो आप लोग। स्वागत है आपका फिर से एक नए मार्केट एनालिसिस वीडियो में। तो दोस्तों अभी आज के इस वीडियो में हम देखेंगे 11 अप्रैल के लिए निफ्टी और बैंक निफ्टी में क्या हमारा व्यू रहेगा, कहाँ पे बाय और सेल बनेगा, वो लेवल के ऊपर हम चर्चा करेंगे यहाँ पर। तो चलिए अभी सबसे पहले हम निफ्टी के चार्ट से शुरुआत करेंगे। तो अभी आपके सामने निफ्टी 50 का चार्ट लगा हुआ है 15 मिनट टाइम फ्रेम के ऊपर, और कुछ लेवल्स आपको दिख रहे होंगे जो आपको कल प्रोवाइड किए थे आज के ट्रेडिंग सेशन के लिए। तो आज की अगर बात की जाए तो निफ्टी बैंक निफ्टी में मतलब आज बहुत ही एक अच्छा खासा मूवमेंट देखने को मिला, और दोनों साइड का मूवमेंट, कॉल और पुट साइड का दोनों साइड का आज मूवमेंट देखने को मिला। और निफ्टी की बात करें तो ऑलमोस्ट मतलब वो एक साइडवेज रेंज में अभी भी क्लोजिंग दी है। लेवल्स के हिसाब से दे, देखें तो प्लानिंग मतलब जो हमने किया था मोस्टली थोड़ा बहुत उसके हिसाब से हुआ है निफ्टी में। और बैंक निफ्टी की बात करें तो बैंक निफ्टी आज अगर देखें तो निफ्टी के मुकाबले ज़्यादा वीक था, और यहाँ पर हमें भी दोनों साइड अच्छे खासे मूवमेंट देखने को मिले, और फॉल भी मतलब डाउन साइड आज अगर देखें तो 200 पॉइंट नीचे जाकर बंद किया है। तो निफ्टी के मुकाबले बैंक निफ्टी वीक है। तो यहाँ पर अभी स्ट्रक्चर और मार्केट के बिहेवियर से आप लोगों को कुछ मतलब किसी को लग रहा होगा कि अभी यहाँ से मार्केट फॉल कर जाएगा क्या, गिर जाएगा क्या, तो वो थोड़ा हम देखते हैं कि चार्ट के हिसाब से कौन से लेवल्स रहेंगे, कहाँ पे हमें एग्रेसिव बाय और सेल के लिए जाना है, तो वो देखते हैं। तो सबसे पहले निफ्टी के चार्ट से ही मतलब निफ्टी से ही शुरुआत करेंगे। निफ्टी के लेवल्स देख ले कल क्या कहाँ पे कुछ करना है हमें। तो पहले तो इस पुराने लेवल्स को यहाँ पर हम रिमूव करते हैं, रिमूव ड्राइंग। तो यहाँ पर अगर थोड़ा ध्यान से देखें, अगर आप तो 15 मिनट टाइम फ्रेम पे भी चार्ट लगा हुआ है, अगर इसको मैं थोड़ा और क्लियर आपको देखना है तो 5 मिनट पे मैं करूँ तो आपको कहीं ना कहीं हेड एंड शोल्डर पैटर्न यहाँ पर देखने को मिल रही होगी, जो कि अगर आपने आप अगर मतलब चैनल को रेगुलर ट्रैक करते होगे तो कल यहाँ पर मैं एक वीडियो भी डाला था हेड एंड शोल्डर पैटर्न के बारे में। आज सॉरी आज सुबह ही मैं डाला, अपलोड किया, और आज ही हमें ये लाइव मार्केट में इसका एक एग्जांपल लाइव टेस्टिंग भी यहाँ पर देखने को मतलब एक पैटर्न फॉर्मेशन यहाँ पर देखने को मिला है। अभी ये नहीं कह सकते कि ये एक्टिवेट होगा और कल नीचे जाएगा ही जाएगा, वो तो कल अभी मार्केट ओपन होने के बाद ही पता चलेगा। तो कल कौन से लेवल्स रहेंगे सेलिंग के लिए, तो अगर बात करें बियरिश पैटर्न है, तो हमें बियरिश पैटर्न के हिसाब से थोड़ा अगर लंबा स्ट्रक्चर देखें मार्केट का, वन डे टाइम फ्रेम या चार घंटे के टाइम फ्रेम पे आप जाके देखोगे तो वहीं पर अभी मतलब एक निफ्टी बात करें तो निफ्टी एक इम्पोर्टेंट रेसिस्टेंट के पास आके खड़ा है। और एक ये जो जोन है, जो अगर लेवल आपको मैं यहाँ पर बताऊँ तो एक इनडिसिसिव जोन है कि यहाँ से ये अभी तय नहीं कर पाएंगे हम कि मार्केट कहाँ नीचे जाएगा या ऊपर जाएगा। तो सिंपली आज बस लेवल्स के ऊपर चर्चा करेंगे। अगर इसकी वन डे टाइम फ्रेम पे आप कैंडल देखोगे तो कैंडल ये डोजी तो इसको नहीं बोलेंगे, पर एक स्पिनिंग टॉप, कहीं ना कहीं हमें ये स्पिनिंग टॉप कैंडल देखने को मिल रही है। स्पिनिंग टॉप का कैंडल का मतलब क्या है, ये एक इंडिसिसिव कैंडल है, मतलब मार्केट कहाँ जाएगा, बुलिश होगा बियरिश होगा, ये हमें पता नहीं होता। ये पैटर्न, ये जो कैंडल स्टिक्स पैटर्न है, अगर आपने हमारा वीडियो देखा होगा तो उसमें मैं इसके बारे में बताया था। ये कैंडल स्टिक पैटर्न एक तो ट्रेंड कंटिन्यू भी दर्शाता है या तो फिर रिवर्सल, इसका दोनों मतलब होता है। मतलब क्या, अभी इसके हिसाब से हमें कल क्या प्लानिंग करनी है, तो इसके हिसाब से सिंपल और कुछ नहीं, यहाँ पर हम सॉरी यहाँ पर और कुछ नहीं करेंगे, यहाँ पर इसका हाई और लो बस मार्क कर देंगे। ये स्पिनिंग टॉप का यही रूल है, बस इनडिसिसिव कैंडल है, इसका हाई और लो किसी भी साइड अगर निफ्टी ब्रेक करता है तो उस साइड का हमें ट्रेड प्लान करना है। तो ये दो लेवल्स हमारे पास मेजर लेवल मिल गए कि इसके बाहर ही हमें प्लानिंग करनी है बाय और सेल के लिए। तो सेलिंग के लिए देखो क्या लेवल्स निकल के आया हमारे पास, seventeen thousand five hundred double nine, मतलब ऑलमोस्ट सिक्स हंड्रेड का लेवल्स हमारे पास है सेलिंग के लिए। कि अगर मान लो कि साइडवेज ओपन होके या थोड़ा गैप अप ओपन होके नीचे आता है और ये सिक्स हंड्रेड का लेवल ब्रेक करता है तो ही हम सेलिंग साइड के लिए जाएंगे। और पहला टारगेट हमारा रहेगा, टारगेट रहेगा यहाँ पर ये स्विंग लो, यहाँ पर जो कि निकल के आएगा हमारा सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड फिफ्टी। और जो एक मोस्ट इम्पोर्टेंट सपोर्ट जो हमारा आ रहा है नेक्स्ट, वो आ रहा है सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। इसके नीचे अभी हम ज़्यादा कोई एग्रेसिव मतलब प्लानिंग नहीं करेंगे जब तक मतलब सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड के ऊपर है निफ्टी, तब तक हमें कोई एग्रेसिव सेलिंग प्लानिंग नहीं करना है। अगर बाई चांस कल सिक्स हंड्रेड का लेवल ब्रेक होता है तो हमारा कल के लिए ट्रेडिंग रेंज जो रहेगा हमारा सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड तक का ही। तो जब तक सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड के ऊपर है हर एक सपोर्ट पे हमें बाइंग के लिए सोचना है। अगर यहाँ पर मान लो कि फाइव फिफ्टी के ऊपर सपोर्ट, सपोर्ट ले रहा है, होल्ड कर रहा है, तो यहाँ पर हम बाय के लिए सोचेंगे। मतलब यहाँ पर सेलिंग तो करेंगे हम, पर ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के साथ, या तो फिर हर एक सपोर्ट पे हमारा प्रॉफिट बुकिंग होना चाहिए, या तो फिर हमारा पोजीशन क्लोज होना चाहिए। मैं तो कहूँगा आप ट्रेल करते जाओ, है ना। तो ट्रेल करते जाओगे तो वो सही रहेगा। हो सकता है ब्रेक भी हो और ना भी हो, यहाँ से रिवर्सल भी ले सकता है। तो यहाँ पर कुछ भी हो सकता है। मेजर हमारा सपोर्ट रहेगा 17,500, इसके बाहर ही नीचे ही हम एक एग्रेसिव सेलिंग प्लानिंग करेंगे। बाकी इसके ऊपर नॉर्मल सा मार्केट हमें देखने को मिल सकता है। बाय के लिए देखो, एक तो एग्रेसिव बाइंग कहाँ करेंगे, सेवनटीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड नाइन्टी का लेवल है, इसके ऊपर अगर निकलता है निफ्टी तो हम एग्रेसिव बाइंग के लिए जाएंगे। पर क्या इसके बीच में हमें कुछ नहीं करना है? अगर आपको मतलब एक थोड़ा एक्सपीरियंस ट्रेडर हो तो ये स्विंग जो आपको देखने को मिल रहा है, यहाँ पर अगर आप देखोगे ये मूवमेंट रैली, तो यहाँ पर कहीं ना कहीं हमें एक हायर हाई फॉर्मेशन देखने को मिल रही है और वो फॉर्मेशन यहाँ पर head and shoulder pattern formation के साथ यहाँ पर ये पैटर्न स्ट्रक्चर यहाँ पर हमको ब्रेक होता हुआ दिख रहा है। और यहाँ पर अगर देखें तो एक लोअर हाई फॉर्मेशन यहाँ पर एक्टिवेट होने जा रहा है। तो ये कब एक्टिवेट होगा? ये नीचे जाएगा तब। तो बाइंग साइड के लिए हमें कब कब जाना है? जब ये फॉर्मेशन का ब्रेक होगा होगा तभी हमें बाइंग के लिए जाना है। एग्रेसिव बाइंग तो हमारा इसके ऊपर है। एक छोटा सा बाइंग अगर बनाना है स्कैल्पिंग साइड का तो हमें ये लेवल जो है, ये मतलब ये स्विंग जो है seventeen thousand six hundred thirty forty का, इसके ऊपर निकलता है तो ही हम बाय के लिए जाएंगे और एक स्कैल्पिंग टाइप ट्रेड बनाएंगे, छोटा सा ट्रेड, और या तो फिर एक ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के साथ चलेंगे। मेजर बाइंग हमारा इसके आगे ही रहेगा। तो ये ब्रेक होता है, अगर यहीं कहीं साइडवेज बीच में खुला नीचे जाता है तो इसके नीचे सेल करना है। बाय के लिए यहाँ पर फर्स्ट टारगेट हम ये लेके चलेंगे। और नेक्स्ट टारगेट की बात करें तो ऑलमोस्ट आपको एक मतलब लेवल भी पहले में दिया हुआ है कि अगर निफ्टी ऊपर जाता है तो कहाँ तक जा सकता है, जो 17,800 का, तो इसके ऊपर सेवनटीन थाउजेंड सेवन हंड्रेड के ऊपर हमारा ये लेवल्स रहेगा, मतलब ये पूरा रेंज रहेगा 17,800 तक का। बा, बाकी आपको मतलब ट्रेल करके चलना है। ऐसा नहीं है कि अगर 700 के ऊपर ये निकल गया तो फिर आपको 800 तक ऐसे ही छोड़ देना है। ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के साथ चलो क्योंकि ये सेफ बढ़िया रहेगा, अच्छा सा रहेगा। तो ये निफ्टी में हमारा व्यू बनेगा। तो यहाँ पर अभी बात करते हैं बैंक निफ्टी की। बैंक निफ्टी देखो 15 मिनट टाइम फ्रेम पे यहाँ पर लगा हुआ है और लेवल्स ये आपको मैं कल दिए थे। हालांकि ये चैनल तो मैंने आज ड्रॉ किया है आज का ट्रेडिंग प्लान करने के लिए। ये करीबन यही जब यहाँ पे सपोर्ट ले रहा था 10:30 बजे तब चैनल का फॉर्मेशन किया है और यहाँ पर एक अच्छा खासा, एक नहीं सॉरी दो ट्रेड बहुत ही अच्छा खासा यहाँ पर बना, कॉल साइड और पुट साइड दोनों, और एग्जैक्टली टॉप टू और बॉटम पे बाइंग करने को मिली। मतलब एग्जैक्टली मतलब यहाँ पर देखने को मिल रहा है कि ये रिवर्स हो रहा है तो यहाँ पर इसी कैंडल्स पे हमें सेलिंग का मौका मिल रहा है। यहाँ पर देखने को मिल रहा है कि ये कंसोलिडेशन के बाद यहाँ पर ब्रेक हो रहा है, तो यहाँ पर भी एक कॉल साइड का मूवमेंट देखने को मिला और टारगेट भी हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो सिंपल सा ये सेटअप आज का था। लेवल्स के हिसाब से भी अगर हम देखें तो हमारा सेलिंग यहाँ पर था forty thousand nine hundred fifty के नीचे, नाइन फिफ्टी के नीचे, और उसके हिसाब से भी देखें तो एक अच्छा खासा यहाँ पर भी ट्रेड देखने को मिला। हो सकता है यहाँ पर आपका ट्रेलिंग स्टॉप लॉस हिट हो चुका हो, क्योंकि यहाँ पर अगर देखें तो कुछ पॉइंट से यहाँ पर रह गया था, तो फिर से ये ऊपर गया और फिर से नीचे आया और अपना फर्स्ट टारगेट और उससे भी नीचे जाता हुआ दिखा है। तो मैं आशा करूँगा तो करूँगा कि आप मतलब प्रॉफिटेबल रहे होंगे, आज का दिन आपका प्रॉफिटेबल ग्रीन में क्लोज हुआ होगा। तो ये तो हो गया। अभी कल क्या करना है, कल के लिए लेवल्स अगर देखें, मेजर लेवल क्या है हमारे पास, अगर यहाँ पर देखें तो मेजर सपोर्ट अगर आपको बताऊँ कि जब तक इसके ऊपर है, जैसे कि आपको निफ्टी में बताया सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, यहाँ पर भी वही सेम वैसे ही हमें जब तक ये फोर्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड के ऊपर है तब तक हम एक मतलब बाय the deep तो मैं नहीं कहूँगा, अगर सपोर्ट एरिया के आसपास अगर सपोर्ट फॉर्मेशन हमको देखने को मिल रहा है, अगर होल्ड लेता हुआ दिखता है मार्केट बैंक निफ्टी, तो वहाँ पे हम बाय करके चलेंगे, बाय करने का सोच सकते हैं। जैसे कि आज यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ऐसे कंसोलिडेट कर रहा था सपोर्ट के एरिया के पास, तो यहाँ पर इसके मतलब एक कंसोलिडेशन एरिया पे अगर अगर आप चाहते तो यहाँ पर एक छोटा सा बॉक्स बना के इसके ब्रेकआउट पे भी आप ट्रेड बना सकते हो। तो ऐसे हम बाय के लिए प्लानिंग कर सकते हैं। तो मेजर लेवल हमारा सपोर्ट फोर्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड, इसके नीचे ही एक बड़ी रैली की एक्सपेक्टेशन करेंगे, वो भी कहाँ तक, जो एक आपको वन डे टाइम फ्रेम पे बताया था डब्ल्यू पैटर्न का ब्रेकआउट, जो मतलब नेक लाइन का उसका जो कुछ करीबन forty thousand one sixty two hundred के आसपास आ रहा है वो लेवल, वो एक मेजर लेवल रहेगा। फिर से वहीं से एक हम बाय साइड के लिए प्लानिंग कर सकते हैं, तो वो थोड़ा वीकली प्लानिंग हो जाएगा, वो आपको वीकली एनालिसिस वीडियो में बताया है। तो इसके ऊपर हमारा अगर मान लो कि नीचे आता है 500 तक, वहाँ पर बाय के लिए हम सोचेंगे। और सेलिंग कहाँ करेंगे, सेलिंग के लिए देखो एक तो आज के दिन का लो यहाँ पर अगर मार्क कर दे इस लेवल को, अगर यहाँ पर देखें हम कि साइडवेज कहीं ओपन होता है 800 के आसपास, तो यहाँ पर हम सेलिंग के लिए सोच सकते हैं। सेलिंग प्लानिंग अगर forty thousand seven hundred thirty का लेवल ब्रेक होता है तो सेलिंग के लिए जा सकते हैं। ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के साथ चलेंगे। मोटा मोटी रेंज हमारे पास रहेगा फोर्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड, और अगर सपोर्ट ये बीच में छोटे छोटे हडल 650 का 630 का आपको ये हडल देखने को मिलते रहेंगे। तो मोस्टली अगर ये आता है नीचे तो 200 हंड्रेड ई एम ए टच करने आएगा ही, फिर से यहाँ से हो सकता है बाउंस लेके जा सकता है अगर नीचे आया तो, क्योंकि अभी भी हम देखें तो Nifty sorry bank Nifty Nifty के मुकाबले ज़्यादा वीक है। अभी ऑप्शन चेन पे भी जाके देखेंगे कि वहाँ पर क्या हाल है, वहाँ पर क्या सपोर्ट रेसिस्टेंस देखने को मिल रहा है। तो ये सेलिंग के लिए हमारे पास हो गया लेवल।
बाय के लिए कब चलना है? बाय के लिए देखो अच्छा खासा मूवमेंट अगर देखें तो हमें ये जो मतलब यहाँ पर जैसे कि निफ्टी में आपको बताया था हाई फॉर्मेशन चल रहा था और ब्रेक होके एक लोअर हाई फॉर्मेशन एक्टिवेट हुआ, यहाँ पर भी वैसे ही सेम होता हुआ दिख रहा है हमको। तो बाय के लिए देखो एक तो यहाँ पर आप छोटा सा अगर साइडवेज ओपन होता है तो एट सेवेंटी के ऊपर मतलब ऑलमोस्ट एट ट्वेंटी ई ए में पकड़ लो आप, फोर्टी थाउजेंड नाइन हंड्रेड के ऊपर एक आप छोटा सा स्कैल्पिंग टाइप ट्रेड बना सकते हो फोर्टी वन थाउजेंड तक का। और मेजर बाइंग हमारी मतलब अगर देखें लॉजिकली तो फोर्टी वन थाउजेंड राउंड नंबर पकड़ के चलो, क्योंकि यहाँ से भी एक हमें रिजेक्शन देखने को मिली, या तो फिर forty thousand forty one thousand sixty के ऊपर ही ये स्विंग मतलब ये जो स्ट्रक्चर ये जो बना रहा है लोअर हाई वाला वाला वो यहाँ पर ब्रेक होता हुआ हमें दिखेगा और यहाँ पर से ही मतलब एक बाइंग आती हुई देखने को मिल सकती है। और टारगेट लेके चलेंगे forty one thousand two hundred two sixty ये वाला एरिया रहेगा। ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के साथ चलना है। बाकी अगर मतलब आप ट्रेलिंग स्टॉप लॉस नहीं रखोगे या तो फिर हर एक सपोर्ट रेसिस्टेंट के पास कहीं अगर आपको कुछ ऐसा लगता है तो प्रॉफिट बुकिंग कंटिन्यू मतलब चालू यहाँ पर रखना चाहिए। तो ये रेंज हमारे पास रहेगा अपर साइड के लिए। बाकी आप यहाँ पर जैसे कि बताए, अगर यहाँ पर मैं एक छोटा सा हडल बना दूँ, यहाँ इसके ऊपर भी आप बाय करके चल सकते हो, स्कैल्पिंग साइड टाइप ट्रेड यहाँ पर बना सकते हो। बाकी अगर हम देखें तो एक फ्लैग यहाँ पर हमें दूसरा अगर देखें तो ये फ्लैग भी यहाँ पर हमको देखने को मिल रहा है, जैसे कि अभी मैंने चैनल आपको बना के दिया था, तो इसको भी आप ट्रैक करके चल सकते हो। हो सकता है यहाँ से अभी मतलब साइडवेज ओपन हुआ, ये ऊपर यहाँ तक जा सकता है एट फिफ्टी तक, और फिर से वहाँ से हमें एक सेलिंग देखने को मिल सकती है। तो आप अगर ऐसा होता है यहाँ से रिजेक्शन लेता है तो आप पर forty thousand seven hundred thirty का लेवल वहाँ से सेलिंग ना करते हुए आप यहाँ से भी प्लानिंग कर सकते हो। ये ट्रेंड लाइन ऊपर साइड जो आ रही है बनते हुए उसका आप उसके बाहर थोड़ा सा बफर स्टॉप लॉस रख के भी ट्रेलिंग मतलब ट्रेडिंग प्लान हम कर सकते हैं सेलिंग साइड के लिए। बाकी बाय के लिए देखो फिर से अगर चैनल के हिसाब से यही और 200 हंड्रेड ई में भी हमें कहीं ना कहीं यहाँ पर आता हुआ दिखेगा तो आप फिर से चैनल के हिसाब से बाय के लिए चल सकते हो। और इसका भी अगर मान लो कि यहाँ पर ब्रेकआउट होता है तो यहाँ से भी आप बाय साइड के लिए लेके चल सकते हो। तो बैंक निफ्टी में ये रहेगा सिंपल सा व्यू। अभी ज़्यादा कोई बड़ी एग्रेसिव प्लानिंग नहीं करनी, क्योंकि अगर ग्लोबली भी अगर हम देखें तो वहाँ पर भी यूएस मार्केट में इवेंट्स आ रहे हैं, फेड के जो जॉब के डेटा ऐसा वैसा सब कुछ आ रहा है, तो उसको तो ज़्यादातर तो मैं ट्रैक नहीं करता हूँ, पर न्यूज़ बेसिस हमें कोई बड़ा मूवमेंट देखने को मिल सकता है आने वाले दिनों में, एक दो दिनों में। तो अभी कल के लिए थोड़ा संभल के रखना है, क्योंकि एक्सपायरी भी अभी पास आ रही है एक दिया है ना, तो एक्सपायरी भी पास आ रही है तो हो सकता है थोड़ा ऊपर नीचे ना हो जाए, मतलब कोई स्टॉप लॉस वो लॉस ना हो जाए कोई छोटा मोटा, तो वो थोड़ा ध्यान में रखना है। एग्रेसिव प्लानिंग नहीं करना है, जब तक इसके अंदर है आपको जोन दिया तब तक, उसके बाहर ही हम बाद ही हम सोचेंगे। और बड़े मूवमेंट की एक्सपेक्टेशन अगर मैं सोचूं तो वो मतलब वो इवेंट्स के दिन के आसपास हमें देखने को मिलेगी। कल एक्सपायरी डे है फिन निफ्टी का, तो हो सकता है यहाँ पर हमें थोड़ा वॉलेटाइल या कोई अगर इतने दिनों से हम चेक करें तो बहुत ही मतलब अच्छे खासे कंसोलिडेशन देखने को मिला, तो हो सकता है थोड़ा सा ट्रेंडिंग मूवमेंट हमें देखने को मिल सकता है यहाँ पर। एस जी एक्स को अगर हम यहाँ पर ट्रैक करें तो ऑलमोस्ट फ्लैट पड़ा है, डाउ जोन्स भी ऑलमोस्ट फ्लैट पड़ा है, नैस्डैक सौ डेढ़ सौ पॉइंट से ज़्यादा था माइनस में, तो वो भी अभी कहीं ना कहीं पॉजिटिव हो रहा है। तो अभी मार्केट सारे फ्लैट पड़े हैं, तो एक मतलब ज़्यादा कोई बड़े मूवमेंट की एग्रेसिव होने की अभी ज़रूरत नहीं है। स्ट्रक्चर के हिसाब से चलो छोटे-छोटे स्कैल्पिंग टाइप मतलब यहाँ पर हो सकता है हमें टारगेटिव मूवमेंट ना देखने को मिले, जैसे कि यहाँ पर हम प्लान करते हैं कि ये ब्रेक होता है तो हमारा ये टारगेट रहेगा, वो हो सकता है नहीं मिल सके मिलेगा हमें। तो स्कैल्पिंग डिसाइड करना है, स्कैल्पिंग करो या तो फिर ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के साथ ट्रेडिंग प्लानिंग करोगे तो आप एक मतलब प्रॉफिटेबल रह पाओगे। अभी कुछ दिन के लिए ही बात कर रहा हूँ ये, बाकी अगर ये जब डायरेक्शन क्लियर हो जाएगा बड़े टाइम फ्रेम भी पर भी और छोटे टाइम फ्रेम पर भी, तो वहाँ पर हम एक डायरेक्शनल ट्रेड और टारगेटेड ट्रेड हम प्लानिंग कर सकते हैं। तो बस आज का वीडियो हम इधर ही ख़त्म करेंगे। वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। तो वीडियो को देखने के लिए थैंक यू और धन्यवाद।